नमस्कार वित्रानू जिनियस साइंस मदे आपले सर्वांच मना पासून खूब खूब स्वागत आए चला वाट पाता है इतना चला आपन एक सुन्दर सा एक बीट आज आपन अब्यास ना रहे खूब जबर्दस्त बीट अब्यास ना रहे जैसे नाव आहे प्रिजिंग प पार्ट आपन अब्यास लेला आए याचा पूड़चा जो पार्ट आए जो क्राइस्कुपी त्यानंतर रिलेशन आसेल त्यानंतर मोलालिटी क्यालकुलीशन आसेल आशे कई बर्याच कंसेप्ट आपन या मदे इथा अब्यास ना रहोत है पर केमिस्ट्री मतला की आपना अब्यास करत आसतो त्यांवा अपनास जास्ती जास्त मुद्दे लक्षात एतासता आणी कदी लक्षात ग्या केमिस्ट्री चा अब्यास करत आसताना अलवेज इच एंड एवरी कंसेप्ट इच एंड एवरी चाप्टर इस रिलेटेट टू आवर डेली लाइफ आपल्या दैनन्दीन जिवनातल्या प्रतेक गुस्टी सी याचा सह संबंध अस्तो त्युक्ष भी आपको सिल्याबस में दिया गया होता है जो कुछ भी सिल्याबस रहत है साइन्स का जो भी फिजिक्स का हो केमेस्ट्री का हो बायो का हो हमारे लाइफ से ही रिलेटेड होता है और जब हम जो कुछ सा भी कंसेप्ट हम लर्न करते हैं वो कंसेप्ट हमारे लाइफ में किस जगह इसका इस्तेमाल होता है इसका कंपेरिजन करके अगर आप पढ़ा सिरसाट और आप देख रहे हैं जीनियस साइंस यूटूब चानल अगर अभी तक इस चानल पे नए है तो जल्दी से चानल को सब्सक्राइब करो बेल आइकॉन दबाओ और आपने दोस्तों तक इसकी लिंक शेर करो क्यूंकि अक्सर अच्छी चीज़े हम एक दूसरे के शेर करते होंगे क्योंकि यह मैं आपके लिए बनाता हूं जैसे कि अता निसरगात जर पाहिला आपन मित्रानों तर आगोदार वाइट गुष्टी रुज़त असता अनि नंतर चांगल्या गुष्टी आपनास रुजवाव्या लागता जावेश तुम्हें यूट्यूब पाहन्याच आउजी आपन लागली दूसरा वीडियो पहतों जो कि आपलेला आफोशकता नसते हमें। आणि आपली चूक नहीं मित्रानों थे निसर्गाची जरी ताहे निसर्गा मदे आगोदर वाईट गोस्ति रुजत असता पॉस पढ़ल्या बरोबर आगोदर गाजर्गावत उगवत तुरॉन तन उगवत असता आगोदर शेती मदे आणि त्याच्या नंतर तन उगवले योँ देत नाई ये तरन वगेरे पुना अंखिन तरन पड़ तसतो पुना त्याला फवार नी करावी लागते पुना खुरोप नी करावी लागते आणि चांगले पिकाच संगोपन करून आपनास उद्पन्ड ग्याव लागत तसाच प्रकार आहे अपलिया हता मदे अलाके आपन इतरत्र पहात बस्तो आणि अपला वेल वाया घालोतो आपन पावर मोबाईल चालू केले आब औरु बर तास धन तास अपन वाहिपट पिक्चर पात अबाओ वाहिपट वीडियोज पातो तिक्ट वर चे वाकड़ि तोंड केलिले वाकडे नाक ये ले ले चाहे तो जिनियस सायंस आसो कि वा दुसरेया एकाता कोंते ही YouTube चानल वर चाहो कि वा दुसरेया कोंते ही वेबसाइट चाहो कि वा तुम्चा मोबाइल ओर आलेला एकाता चांगला वीडियो आसो ते कितपद शेयर करता तुमी एजुकेशन चाह संदरबात नाई वाकड़े तिकड़े आस्तिल कोंते ही महराजाची आस्तिल वाइट पर श्वया दिलेला आस्तिल तर तशे वीडियो तुम्ही शेयर करता कारण का पर निशीतत मला गैरंटी है कि इतुन पुड़त तर तुम्ही एजुकेशन ची वीडियो शेयर कराल एजुकेशन चेच वीडियो पाहाल एजुकेशन चेच वीडियो शेयर कराल एजुकेशन चेच वीडियो एक मेका ना देनग है न कराल याने आपल्याद न्याना मदे भर पड़त अस्ते मनुन मी सांगतों मनुन तर इतुन पुड़त तरी आलतु फालतु पहत बस्तिल, नकोते पहत बस्तिल, आनि त्यांची मानसिक्ता डिस्टर्ब होईल, आनि आल्तु फाल्तु पान्यामदे यांचा वेल जाइल, असा त्यानना वाटत असत मित्रानों, आनि मनुन तुम्चा हता मदेते मोबाईल देत नस्ताथ, पन त्यांचा विश्वासा तुम्ही कॉमेंट कराईची है, आनि प्रजेंट मनुन मला इते सरवाण नी सांगाईची, प्रजेंसी देचे सगलेंची, मिन नंतर वीडियो पूर्ण जाल्याचा नंतर सरवाण चे कॉमेंट मी पाहत असतो, कि कोन काय कॉमेंट करतो है, कशा पद्द तीने कॉमेंट करत अजिएसिट्स कॉन्हिफार मेंट जाल्याचा संगलेंट मेंट चे करता है, कशा पद्द पाहते हैंית करिको नुख अल्त चे की וकलेंट मेंट सरवाण चेंबाटन, क्रों की rockets पाहते है जानना कुठतरी गैरेज वर नोकरी करेचते चाहा अजया मदे ठेवलीली आहे तो आलतु फालतु इते जोग करतो है तुम्हाला काल सांगीत लेलेच आहे में कोमेंट के लेनि मुली पठात नसता अधा बया जनलास के वेग विला पद छया क कोवेंट करता जसकाल मुली निवाात शाहिए उपन मेत्रानों संक्तों मेत्रानों आइचा मो मुल्ला फैला सथा आ recuerverse ऑनी मुल्गा यहीक मशनीवर आखतो है तुम्ही त्याला दलत पाहत आहोत, what is cryoscopy, cryoscopy मन्जे काय आपन इते पाहत आहोत, बरो बरे, त्या नंतर फूड आपन पाहत आहोत, या नंतर, relation for the depression in freezing point and molecular weight, freezing point and molecular weight, आशा पद्दती चे हे point आपन या मदे इते अब्यासत आहोत, मग आता काय काय आहे तो एक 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 point पाहत आपन इते पाहा, तर पाहा, what is cryoscopy, cryoscopy मन्जे काय, यह के ने, cryoscopy चे definition आपन पाहत, freezing point, आता जसे तुम्हाला सांगितल, कि हा freezing point सुद्दा, आपलिया धैनन दे जूनाशी related आहे, आपलिया लाइव चीद संबंधीत आहे, आपलिया आयुश्याची संबंधीत आहे, मग freezing point मन्टले चान नंतर, तुम्हाला खाऊँ खूब सभीस्तर या विशय मी information दिलेल, दे experimental method, the experimental method to determine the molecular, experimental method मतले, लग्षाद गया, cryoscopy, spectroscopy आशा पदती चा एक शब्दा आहे, स्पेक्ट्रोस्कोपी, तशा स्वरुपा चे ही, cryoscopy आहे, experimental method to determine molecular, जला आपन मुलार, mass of non-olatile solute, कोंत्याँ चा, non-olatile solute चा, मुलार mass आपन measurement करतो, by measuring the freezing point of a pure solvent and a solution of non-concentration, अनकी एकदार पाहा, हाँ point समझाओं सांगतो है, this is the experimental method आहे, ही एक प्रायोगिक method तो, speed water, दी प्रायोगिक method आहे, आन्ती परपरवा जाले के बंद घर, experimental method to determine the molecular mass of non-olatile solute, non-olatile material लग्षा दिया, जो हवे मदे एवापरेट होत नाही आसा, non-olatile solute, by measuring the freezing point of pure solvent and solution, pure solvent and solution, या दोनी चा, experimental method चा आधारे, molecular weight determine करन्याची, जी काई method आहे, त्या method ला आपन, cryoscopy असे मन्तो, okay, this is called as cryoscopy, okay, आथा पूड कहा सामगे आपन, relation for depression in freezing point and molecular weight, relation देचे आथा, कोणा कोणा चे relation देचे तुमाला, relation in between depression in freezing point and molecular weight, आथा साहिंट तुमाला, एकाजा substance ओ molecular weight आपन कसे काड़ाई चासे ती, आगुदर काड़ लेला है, आणि त्या मद है depression in freezing point and त्याचा molecular weight, या संद्रबाद चे relation तुमाला, इता पाईचा आहे, तर मित्रानो, तुमाला सांगत अस्ताना, सांगतुए मी, कि कॉमेंट करत अस्ताना, आपलिया घरची संस्कुरुती, शुद्ध आहे, आशाच पद्धती चा कालेज जिग्या, आपलिया घरची संस्कुरुती चांगली आहे, कि मां आपलिया आईवडिलांची इज़त वाडेल, प्रतिष्टा वाडेल, तुमची कॉमेंट पाहले चा नंतर माला आसवाटल पाहे जे, कि हाँ चांगली आईवडिलांची चांगल लेकरु आहे, इरेलेशन लक्षाद्या ससंबंध, रिलेशन मंजी नाति संबंध, ओके इतनाति संबंध तोई आपन, कोनाचे नाति संबंध तोई, रेलेशन्शिप, फोर डिपरेशन इन फ्रिजिंग पॉरिंट, और मॉलीकूलर वेट या दोनी चे रिलेशन, तृता पाहा, equimolar quantities of different solutes equimolar quantities मतले quantities अपन कोना चे of different solutes fan dissolved in equal weights fan dissolved in equal weights of the same solvent equal weights of the same solvent okay depress manja decrease the freezing point to the same extent मंजे तुम्हाला सांगेत तेला है एकाद्या solvent मदे आपन जो solute add केला तर त्याचा vapor pressure decrease हो तो जर non-olatile solute add केला आसेल तर अनि non-olatile solute add जर केला जर non-olatile solute add केला तर त्या मदे एक लक्षाद का काई सांगेत त्या मदे त्याचा freezing point वर सुदा परिनाम पड़तो आनि त्याचा boiling point वर सुदा परिनाम पड़तो boiling point त्याचा elevate करावा लागतो आनि freezing point मात्र त्याचा depress हो तो कशा मोला by the addition of non-olatile solute अनि मनुनीत दिले equimolar quantities of different solutes different solutes sodium chloride sugar गेतला वेगवड़ा पद दत्याचा solute गेतले फेन डिजोल अनि इन्ते डिजोल के लिए कशा मदे equal weights of same solvent तितके च इक्वल वेड़तो आप same solvent अनि मग पूड़तो डिप्रेस बज़ डिक्रीजेस डिफ्रेजिंग पॉइंट तो दी सेम एक्स्टेंट त्याचा सेम एक्स्टेंट परें त्याचा freezing point का हो तो डिप्रेस केला जातो अशा पद्धती ची ही प्रक्रिया आपना सीते पाहिला मिलत असते ओके आता पूर्चा point की आमदे काय सांगतो आपन question number question दिला एक्जांपल सांगतो आपन काय आहे 0.1 molar solution ओफ यूरिया यूरिया चा सोलूशन दिला आपन किती 0.1 molar ओके शुगर दूसरा कोंता है शुगर एक यूरिया चा सोलूशन है दूसरा कशाचा आहे शुगर चा आहे और तीसरा कशाचा आहे ग्लुकोच आहे ग्लुकूल वीली हाव दी सम्फ्रीजिंग पाइंट तर तंचे सेम्फ्रीजिंग पाइंट तर पूदे गया तर तर दिप्रेशन ऑप रगीजिंगग पूर शॉल्वन इस युष्रट और बेश्टिंग आप सोलूशन इन ग्राम मोल्स आप सोलूट ग्राम मोल्स आप सोलूट पर 100 ग्राम आणि पर 100 ग्राम बंजे 0.1 केजी त्याला 1000 ने डिवाइड करता स्थो आपन जर ग्राम चरूपान तर किलोग्राम मदे कराईचा सेल तर त्याला आपन 1000 ने डिवाइड करता स्थो यानि क कि हमें अगर किलो ग्रैम का ग्रैम का कनवर्जन हमें अगर किलो ग्रैम में करना है तो हमें 1000 से उसे डिवाइड करना पड़ता है और 1000 ग्रैम डाट इस दिवन केजी आप स्माल वन दाट इस तू मुलालिटी यम आप दी सोलूशन तरमा यतर काय देल है ही लास पीरिट महदे आपन पाह जिला है काय पाहे लेला है डिप्रेशन इन फ्रिजिंग पोइंट वह रहाद गिया जब हम प्योर देल्टा लेते है तो उसका फ्रिजिंग पोइंट और solute add करने के बाद उसका freezing point ये दोनों में difference आ जाता है जब pure solvent रहता है उस वक्त उसकी freezing point जादार होता है और solute add करने के बाद उसका freezing point नीचे जाता है कम होता है यानि कि pure solvent जब रहता है उस वक्त उसका freezing point और solute add करने के बाद उसका freezing point दोनों में जो कुछ भी difference हमें मिलता है that difference is called as that difference is called as उसे हम क्या कहते है this is called as depression in freezing point and that is directly proportional to the small m that is called as molality किसके बराबर proportionality है ये molality के बराबर proportionality है molality के बराबर तो आगे का क्या है देखो तो delta tm is equals to kf into m what is this kf तो kf क्या है इसके बारे में मैंने आपको बताया है ok kf के बारे में हमने पिछे भी पड़ा है और आगे भी पड़ने वाले है ok तो देखो kf is proportionality constant as is known as freezing point constant उसे क्या कहते है हम freezing point constant कहते है ok और molal depression constant यह थुड़ा सा point लिखे लो और मैं आपको जल्दी ही इस chapter के notes में आपको यह chapter के नहीं जो इसके पहले जो chapter हमने लिया था इसके chapter जो कुछ भी beats है वो beat wise मैं आपको material provide करूँगा beat wise chapter wise जो इसके पहले जो हमारा chapter हुआ है circular motion का उसके notes मैं आपको बना के दे रहा हूँ notes मैं तब तक मैं आपने group पे पोस्ट करूँगा group पे group पे दालने वाला हूँ और group पे दालने के बाद उसमें जो beat है वो beat का question और question के नीचे video की link रहेगी video की link समझो यानि कि मैं आभी आपको यहाँ question दे रहा हूँ तो question के नीचे video की link रहेगी उसी beat के उपर उसी beat के उपर video की link रहेगी और उसका पीडिये बना के मैं आपको share करने वाला हूँ group पे genius science नाम की heading वगरा दालके तो आपको जल्दी मिलेंगी यह notes तो इसके बात देखो तो फेर the kf is the proportionality constant and is known as freezing point constant उसे हम freezing point constant कहते हैं और molal depression constant और cryoscopic constant of the solvent cryoscopic solvent इसे आप इस तरह से कहते हैं यह रहा delta tf is equal to kf into m तो kf बोले तो क्या है तो kf बोले तो this is card as cryoscopic constant ओके आगे का point क्या है देखो then then molality calculation अब इसका हम relation देने वाले हैं okay relation तो इसमें okay तो then the molality calculation तो इसके बाद देखो question suppose delta tf is the depression in freezing point अभी अभी मैंने आपको बताया था okay यहां बच्चे पूछ रहे है कि sir text books line to line आहे ना नहीं मित्रा नो लाइन टू लाइन शक्य होत नाहीं शक्य होत नाहीं मन्ने पेख्षा कारण का तुम्हीं बोड़ा चा पुस्तक दर नुस्त दर फालो के ला तर मीं यहां नोट्स देख अस्ता ना cbsc चो जे ncrt चे पुस्तक एन c e r h e n c e r t आणि आपला यम यह सी आर्ट यम यह सी आर्ट या दोगांचा combination कुर्णी नोट्स देहर खेले ले ले दोगांचा combination आहे कारण का तुम्हाला जी का नीट examination डाई चे फेस कराई चे दाट नीज नीट examination is completely based on cbsc ncrt ओके त्या साथी माजा करण भरपूर स्टेडी मटेरिल आहे भरपूर मटेरिल आहे त्या चापे की सरवांचो combination करण में तुम्हाला हे देता है जरत वे टेक्स्बुक चाच पद्द तीने जर महनत आसाल तर तुम्हाला नीट मदे वेगला सोरूपाचा प्रश्ण यूँ शक्तो वेगला डाटा घितलेला आसू शक्तो वेगला सिम्बॉल घितलेला आसू शक्तो और त्या ठिकानी मात तुम्हाला प्राब्लम हे उशक्तो वेगला असताना पुस्तका मदे तुम्हे जेकाई सिंबॉल सास्तिल जेकाई अलफाबेट वापर लेले असतिल जशाज तशे सिंबॉल इथ असतिल असा नाही पन कंसेप्ट तोचा है कंसेप्ट तोच आहे आनि त्याच्छ पद्दत त्याच्छ अने प्रेटना केले लाहे मज़े स्टेड बोडाचा पूराला वाट वाटू ने विद्धर्थत्याना वाटू ने की बबाब सीबी चीच तले आउगडाए अनि सीबी सीच्छ मुलाना वाटू ने क्यारे है येले सोपा है डोनीच अदूआ करने अचा मी प् है dépression मतले आता साहीं तो तुमाला और था नडबलू टू ग्राम आप शोलूट मॉलीकॉल अप मॉलीकॉलर वेट डबलू टू ग्राम सॉलूट डबलू टू का यह है ग्राम का यह क्या है तो मॉलू किलर वेट is the यम टू, इस डिजॉल वण ग्रैम, देखो, डब्लू टू इस दिस सोल्यूट, उसका वेट है यम टू, वो किसी में डिजॉल रहे है, डब्लू वण में डिजॉल रहे है, और उसका वेट क्या रहेगा, यम वन रहेगा, ओके, और उसकी मॉलालिटी अगर आपको करनी है तो वह आएगी small m morality m of the solution is given अब आ है तो वह morality क्या रहती है देखो तो इस तरह से लिख लो यह sentence लिखे लो चलो थोड़ा सा जल्दी sentence भी लिखा करो sentence भी लिखा करो इसके उपर बहुत सारे multiple choice questions पूछे जाते है multiple choice questions पूछे जाते हैं इसके उपर इसलिए आपको यह questions बहुत अच्छी तरह से prepare करने होंगे need g के लिए इसके उपर which is correct from following इसी तरह से question पूछे जाते है which is correct from following नए तो आपको एक definition दी जाती है जैसे कि अभी cryoscopy की definition मैंने दी तो cryoscopy की definition दी जाएगे और यह किसकी definition है इस तरह से आपको नेचे पूछा जाएगा इस तरह से a, b, c, d कुछ तो different word रहेंगे तो इस तरह से आपको इसके उपर theoretical question भी पूछा जाएगा और इसके उपर आपको mcq के लिए आपको problem भी पूछा जा सकता है problem बोले तो example पूछा जा सकता है इसके उपर यहनि कि आपको w2 दिया होगा w1 दिया होगा m2 दिया होगा और इसके मदद से आपको morality determine करने के लिए आपको कहा जाएगा उके उसके बात देखो substituting this value M in equation first जो की equation first मैंने अभी अभी आपको दिया था क्या था होगा एक्वेशन delta tf is equals to kf into M यह equation था एक्वेशन था एक्वेशन था वहाँ तो इसमें क्या है देखो तो देन देल्टा tf is equals to 1000 into w2 into kf into kf divided by w1 into M2 w1 into M2 इस तरह से यह step आती है क्योंकि इसके पहले मैंने step आपको दी थी delta tf is equals to kya था delta tf is equals to kf into M इसी तरह से यह equation था तो kf था तो इस तरह से इस पह अगर आप small M की value यहाँ लिख देते है यह देखो यह इतना है यह देखो इस तरह से यह है ओके यह है यहाँ ओके लेकिन यहाँ खाली 1000 एक्स्ट्रा है ओके substituting the M in above equation 1000 भी है स्वारी 1000 भी common है तो इसके बाद w2 is equals to M2 है यहाँ अगर हम consider करते हैं पर क्यों consider करते हैं w2 equals to M2 क्यों consider करते हैं if one mole of solute is taken अगर हमने one mole of solute ले लिया है one mole of solute ले लिया है is taken and w1 w1 कितना है जिसमें हम add कर रहे है जो solvent है जिसमें हम solute add कर रहे है उसका weight हमने कितना लिया है 1000 ले लिया है 1000 और 1 kg that is fan molality of the solution small m then the molality of the solution is तो कितनी रहेगी देखो तो इस तरह से that is the delta tf is equal to kf रहेगी क्योंकि order जो term है one mole of solute solute कितना लिया हमने one mole लिया w2 equals to क्या है m2 है अगर यह w2 equals to m2 है तो यह उन्हों भी term cancel हो जाएगी बराबर है उसके बाद यह जो w1 है यह w1 कितना लिया हमने w1 1000 लिया यानि कि उपर 1000 है और यह भी 1000 है यह भी cancel हो जाएगा यानि कि यह चारों भी terms cancel हो जाएगे खाली यह बचेगा kf खाली kf बचेगा तो kf बचने के बाद खाली equation आएगा delta tf is equal to kf आएगा ओके तो आगे का बीड देखो इसके बाद then cryoscopic constant जिसे हमने अभी बताया था मैंने cryoscopic constant क्या है the depression in freezing point produced by dissolving one mole of non-olatine solute in 100 100 gram और 1000 gram of solute you know this यह थोड़ा सा मेरे साथ लिखे रही लिखली जिए depression in freezing point point लिखली जिए depression in freezing point देखो cryoscopic क्रायोस्कोपी constant व्याने तो क्या है देखो depression in freezing point produced by depression in freezing point produced हो गया क्यों प्रोडूस हो गया क्यों प्रोडूस हो गया दिजोल्विंग कितना amount है बाइद दिजोल्विंग one mole of one mole of non-olatine solute cryoscopic constant की definition में आपको दे रहा हूँ freezing point depression है बट कब depression है जब हम one mole of non-olatine solute dissolved in किसमे दिजोल कर रहे हम 100 gram और 1000 gram of solvent 100 gram और 1000 gram of solvent में अगर हम one mole of non-olatine solute dissolve करते है अगर उसका freezing point अगर depression होता है तो उसे कहते हैं हम cryoscopy constant cryoscopy constant okay then इसके बाद देखो it is same for the same solvent it is same for same solvent it is same for same solvent it is same for same solvent यह same रहता है same solvent के लिए और आगे का point क्या है देखो it is independent of nature of solute it is independent of nature of solute यानिकि solute के nature के उपर यह depend नहीं करता solute खोंसा भी हो उसके उपर यह depend नहीं करता चैनि कि solute के nature के उपर sorry solid कोनसा बोगे चलता जो solute है उसका अलग रहता है same solvent it is same for same solvent लेकिन जो Pier Solute है solute के नेचर के ऊपर हुआ डिपेंड नहीं करता ओकितना है इसके ऊपर डिपेंड करता है मैंने शुरू में आपको definition दिया था कितना है इसके ऊपर डिपेंड करताई है क्लेकी इसके बाद it is expressed in degree centigrade किसमें express किया जाता है यह degree centigrade और degree Kelvin per mole per solute per mole per solute 0 degree centigrade में express किया जाता है और इसका अगर Kelvin में है तो degree Kelvin में भी sorry zero Kelvin ने degree centigrade degree Kelvin per mole of the solute per 100 gram और वो पर 1000 gram of solvent अभी आपको किसमें दिया गया है यह 100 gram और 1000 gram के quantity में यह आपको दिया रहता है ओके इसके बाद देखो with the help of above equation second जो की equation अभी आपने देखा है तो क्या आएगा तो देखो नोट दाउंडिस M2 is equals to M2 is equals to M2 is equals to M2 is equals to equals to क्या आएगा 1000 into W2 into KF cryoscopy constant w1 divided by w1 into delta TF w1 into delta TF ok w1 into delta TF ok otherwise, then this is an expression for determination of molecular weight hi L this is an expression for determination of molecular weight molecular weight of solute molecular weight of solute तो इस तरह से molecular weight determination के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है अभी तक मैंने आपको क्या-क्या पढ़ाया देखो थोड़ा सा हम revise करते हैं इसको क्या-क्या मैंने आपको पताया देखो पहले मैंने आपको पताया क्राइस्कोपी वाट इस मिन भाइक क्राइस्कोपी यह एक एक स्प्रेमेंटल मेथर से अगर हम किसी भी molecular weight वगेरा determine करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है और एक बार determine the molecular or molar mass of non-olatile solute by measuring the freezing point of pure solvent and solution of known concentration जिसका concentration हमें पता है नोन है इसके मदल से और इसके बाद relation for depression in freezing point and molecular weight यह हम अभी पढ़ा है relation between किसका relation depression in freezing point and molecular weight इन दोनों के बीच का relation है तो इन दोनों का relation क्या है देखो तो molality यह दोनों का relation मैंने आपको यहां बताया है तो क्या है यह delta tf is equal to kf into m this is the relation ओके यह आपको मैंने यहां relation दिया है ओके तो आगे का point क्या है देखो दैन यह molality calculation तो molality हम किस तरह से calculation करते हैं तो substance वगेरा आपको दिया गया है तो substance का amount भी दिया गया और किस तरह से हम कौन किसमें dissolve करते हैं यह मैंने इसी sentence में आपको बताया है और इसके बाद यह equation है equation है small m equals to 1000 into w2 divided by w1 into m2 moles of solute है ओके और इसमें हम first equation में अगर इसे लिख देता है तो delta tf is equal to a combined हो जाएगा पूरा और combine होने के बाद एक खाली extra kf आएगा यहां kf आएगा खाली और kf extra आएगा तो resultant delta tf equals to यह पूरा का पूरा उसी तरह से आएगा और बाद में kf यहां links लिखेंगे अब इसके बाद लास्ली क्या है देखो तो w2 equals to constant w2 equals to m2 है और w1 आमाउंट कितना हम नहीं लिया ओभी 1000 लिया तो चारोही टम यहां cancel होते है तो खाली बाकी बचता है only बचता है खाली delta tf is equals to kf बचता है delta tf is equals to kf तो इसके बाद cryoscopic constant तो cryoscopic constant क्या है देखो the depression in freezing point producer by dissolving one mole of non-olatine solute one mole of non-olatine solute in 100 gram of solvent or 1000 gram of solvent उसमें अगर हम dissolve करते है तो okay और उसका अगर freezing point depressed होता है तो उससे हम cryoscopy constant कहते है okay and it is the same for the same solvent एकी solvent है तो उसका cryoscopy constant same होता है okay it is independent in the nature of solute solute पे independent है और इस एक्सप्रेश किया जाता है degree centigrade degree Kelvin में express किया जाता है पर hundred gram और 1000 gram of the solvent इसके बाद with the help of above equation second जो अभी अभी मैंने आपको बताया था तो क्या है m2 equals to 1000 into w2 divided by kf kf divided by w1 into delta tf अगर हम delta tf के पराबर इसे लिख देते है तो this is the expression for determination of molecular weight of the solute in the solute का मैंने बताया था आपको कि यह मुवन is the molecular weight of solvent and m2 is the molecular weight of solute the solute का molecular weight आप इस तरह से determine कर सकते हैं याने की ओके तो इसके बात देखो next one क्या है what is the application of application of the principle of depression in freezing point मैंने कि इसका कहां कहां application किया जाता है मैंने शुरू में आपको बताया था कि यह हमारे daily life से related है हमारे daily life में यह कहना कहां इसका इस्तमाल होता ही है लेकिन कहां कहां होता है यह आपको मालुम पंडाव चाहिए आपको पता होना चाहिए इसलिए मैं इसके application दे रहा हूं तो इसके application कहां कहां है देखो तर देखो देखो देड the application of principle of depression in freezing point are application of the principle of depression in freezing point तो क्या-क्या है इसके depression देखो then it could in cold countries आपको बताया था शुरू में आपको बताया था पेट्रोल डीजल में इसका इस्तिमाल किया जाता है शुरू में आपको बताया था कि non-volatile solute add करने के बाद इसका freezing point depression हो जाता है किस तरह से देखो एक दोग application में in cold countries the frozen ice on roads frozen ice on roads and footpaths during winter is melted by spraying salts like sodium chloride or calcium chloride which depresses the freezing point of the water अफया टन फालक्स्याद गया अथा तुम्हीगी अधर पाहला आत अपल्या कटल बर्फ पड़त मैं पंदर थंड रीजन म्दे नियुपाल आपण जम्मू कश्मीर हेल काट्म मांतों चमू कश्मीर नियू कश्मीर पढ़ल ऑता जम्मू कश्मीर न आई तर Haj अरुनाचल प्रदेश कड़े दर गेला तीटान अगर वरेचा एरिया दर पाहला तुम्हे पार आसाम, दिबरुगर वगेरे दिस्पूर वगेरे त्याचा पलिकर्चा दर भाग पाहला तुम्हें इकड़ने येनारी चायना ची बॉरडर इकड़ने येनारा होंकोंग और इ अगर तुम्हेला सांगाय चा मैंजे आता बर पी यहवडा पड़तो कि आखा इमारती चा दीड मजला जेमीनी मदे त्या बरफा मदे गाडला जातों कि दीड मजला बरफात गाडला जातों ऺांट दूरतर डत आस्याइख आपनस उत्तराखन्द मदे बदिरनात केदार नात असेल उत्तरकाशिभाग असेल याए ठीका नी उत्तरकाशई वगरे त्यामंतर जोशीमठ जिल्ला है याझ जोशीमठ जिल्ला cig Mean उत्तरा कैल्सियम क्लोराइड के वा सोडियम क्लोराइड थी तो रोडवर अंथर ले जाता आणि ट्राफिक शुरू के ली जाते बराच वड़ास मदे असरात काई थंड प्रदेशा मदे अता हे जाल आप लाकट चा इथला भाग जाला जर तुम्हें रशियाचा भाग जर गेतला सा साइमरिया मंजे इत्ध़र अपला भाषरट आया जर गर हर यह जागे मंदे इतक कोट तरी हो माथ्या साहल आ चैना हे तर इकड़ा वर्चा अशा सो रूपा मंदे इकड़ा रसी आहे पार इकड़ा यूरॉप तर या जो रसीया चा झा भाग जर जाता प्र्देशा से थन्दा हवेचा प्रदेश पुर्णा थन्दा आवास थी तर कोल्ड रिजन मन तो आप पन त्याला कोल्ड कंट्रीज त्या ठीकानी बारा मेने बर्फ थोड़ से टेंप्रेचर बदल्या बरोबर ती तो बर्फ पड़तो और रस्ते चक जाम होता था ट्राफिक पूर्ण था टांचा कि रोडशाफ करते बर्फ आसा बाजुला फिक ताक्ता दस आप लेक्या हर्वेस्ट रस्तु कि दो गूकंट श्ती श्याविपन चट्रीज डारेज्ग हर्वेस्ट किरेव थात तो डारेज्ग काप्तों कापन मदा मद्य घेतो भूसाह बूसा जेमिली वड़ पूर्णता जमा करतो आणि वाबराचा बाहर आल्या चा नंतर पुना नंतर तो गव सेप्रेट पोत्या मदे क्वाइकाद निदी घातला जातो हार्वेस्ट चा पद्दति नहां रोडवर चा बरफ आशा गोडा करत चालतो आणि फ्यां चा आधार बाजुना आशा फेकला जातो तो असा बाजुना फेकला जातो इकड़े तीकड़े इसर मशीन चाहा थारे पन त्याटिकाने कमी प्रमानाम अब जाशेल ता ताकला जातो आणि तीत अ अशा पद्द्द चू प्रक्रिया केली जाते ओके खुल कंट्रीच अबाप्ति तुमाला सांगित लिए अध फ्रीजिंग पॉंट अवाटर तो निटिक वॉंट फ्रीजिंग पॉंट यहा चाहां प्रेशन मम एक जात्यां विद्द पर फॉर पाने चाहा बिचिंग्पॉंट प्रमांना चाहा प्राभाणा शुल्वादा पैस में सब्लाटा ओ ठाकल आपन चाहां पर ऍातो आएगल अधर शाथ लावत असता ना चा आइस्क्रीम अध्ल्या साइल थेवल जाता न बाहरों आस तक्तो तोपली चा बाहरों अनि त्याम अधे काय टाकल जाता तर भर्याज जनानी त्या थेकने उत्तर दील होता उत्तर साहित लटो त्युमी की सोडियम क्लोराइड महतल जाता त्यानांतर पुड अपन पुडचा मुद्धा पाउया, त्यानांतर पुडचा, देन, दी आइसिंग ओफ एरो प्लेंस and एर्पोर्स is carried out by using SALS, विश्यांतर होत नाही, अतर्व घोग्रे, कलपेश मारपले, सर विश्यांतर होते खूप, विश्यांतर होत नाही, माजा विश त्यालाज धरुन सांगतो है, माला ते एक्जांपल सम्दाउन सांगित लिया, शुवाए मुलाना सम्जत नाही, बैसिक कंसेप्ट दर मीजर सांगित लाखी है, आसा आसा या ठिकानी त्याचा वापर केला जातो, तर त्यावा परफेक्ट एक पिक्चर डोल्यापुड त एक पिक्टरारैजेशन होत असा आणि जो परियंद कनसेप्ट ऑपिक्चराईजेशन होत नाही, सिक परियंद कनसेप्ट सम्जат नंस्ट, मनुलहे मला आटा टा पिता करून सांगा वलाकत अन एक्टॉ या विडियो मेदे एक कनसेप्ट की परफेक्ट सम्जाउन सांगने चा प्रयत्न करतास्तो विश्यांतर नाही तुमाला तो मुद्दा समधने ला नहीं माजा ओके दि आई डी आइसिंग दी एरोप्लेंज एंड एरपोर्ट इज कैरीड आउट बाई यूजेंग दी सार्स डी आइसिंग दी एरोप दी आइसिंग आफ एरोप्लेंज एंड एरपोर्ट्स मतले मजे विमान तडावर सुद्दा मीट अंथरल जात फ्रिजिंग पॉइंट डिप्रेस करन्या साथी और फ्रिजिंग प्रिजिंग पॉइंट डिप्रेस करन्या साथी याचा वापर केला जातू तुम्हाला डेली लाइप मदे मल्टिपल चोईस खोशन मदे सुदा प्रश्ण वीचाला जाओ शक्तो की वीचीज दी अप्लिकेशन फ्रॉम फॉल्विंग इन केस आफ फ्रिजिंग पॉइंट विचिस दी क्रेक्ट अबाउट फ्रिजिंग पॉइंट फ्रॉम्हाल फॉल्विंग पॉइंट फ्रॉम्हाल इन केस ओ थुरॉल्टिपल नसदी अ जातू ऐखियन है चांग मदे दील जाईल अन आउन एरपोर्ट डैसिंग एरपोर्स जाएलोड टेया बूल्स घंतर तु इथिलीन ग्लायकॉल is used in as a common automobile antifreeze. जे तुम्हाला सुरवा तिला यहाई वीडियो सुरू करने चाही अगोदर मी तुम्हाला संगित लःतें. काय शंगित लःतें? इथिलीन ग्लायकॉल is used as a इथिलीन ग्लाइकॉल चा वापर केला जातो परकश्या साथी as a common automobile antifridge since it is non-olatile and a soluble in water therefore it is also used in coolant in automobile radiators atom mobile radiator मदे याचा वापर केलेला आस्तो याचा वापर केलेला आस्तो मीजे विशयाला धरुनत सालत आस्तो बाजा आटा पिटा आस्तो की तो point perfect विद्धाटला समझला पाई जे दोन एक जांपल त्याने आयुष्या मदे कदी विशरलन आई पाई जे ही माजी त्या ठीकांची पोट तिडिक थे माजी तल्मळ थे त्यों पुएंट पूर्ण समझला पाई जे आनि तुम्ची तल्मळ थे कि मी कही तरी विगळा आहे ही दाखवनेयाच अनि कही तरी विशयांतर वगेरे काई तुम्हाला काई बूलत अस्तु प्रक्तु परन घर्ण भड़ा तुम्हाल कैदर सांधहा ब्हेट लाकि काई तरी मधा मदे टाकाईच, मैंजी माझी कॉमेंट कुनी तरी वाच हेल और युच छिड़ा से इंप्रेशन पडेल पनासले कॉमेंट अक के अधिलेंदय टमाला गाडी चो माला गाडी ची DU थंड खैसा कलोंटा केकोश्थ शोलीस की अधिल कोटमा प्रेख T त्यान अंतर अगण अगज अगजित्व फुर्वा ला अगण तेस्टर माते तोइस्थ पूर्ण तो पूर शाइन के मिला है फ्रीजिंग पॉइंट दिप्रेशन हां बुद्धा पाहे लेला आहे यहां मदे तुम्हाला अड़ जर आधन आहे का सांगाा तो यहां मदे काय काय पहला है आपन 간स्तीन क्रायच्फथी सांगित लीड़ा में टानùकर का क्या सांगित τοट लेला आढ कैस्तों अ क्या है सरवात मालड़ा इवस्ट चाहित का स Pakistan ऄड़ा यह चें आपलिकेशन्स आपन लिल्गैक्न कमने मंड़ें कुठें कुठें आया जातो यह कुठें आप लुद केला यह तुम्मा ल्मार्य तसिरंगा गरेंеж ानी जन्रलीक् unf Skillshare विन चींध नेट जीक कुष्यनाह सू flatter healthy यह कहाई ते चारपाच बारक आशा ठीका नी जाता स्तात। मुनुन यांचे अप्लिकेशन्स अपना स्परफेट रित्या महीत असनगर जेच आहे। मुनुन मित्रानों आता या पीरेड मदे अपन काय पाहलेला आहे। फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन चे अत्तिशे महत्वा चे पॉइंट पाहलें। वीडियो तुमी शैर के एला से निशाय असे शै करा बाई लाजी चा वीडियो च बरेजन, जब लिलाजी आपका। तेया चे एक सेलिब्रेशन देना राहे 15,000 सब्सक्राइबर कम्प्लिट आता त्याब मदे तुम्चे भी मोला आये मोला चे सहकार आसका तुम्चे सहकार आश्वाई में 15,000 आ परें जाओ शेकत नाही करनका दावी चे मैट चे सहर रहे तैनी सुदा महतले लेकि सर 15,000 सब्स सब्सक्राइबर करें तुम्चे सुदा महला मदद असन गर्जेचा है करनका मी तुम्चे साथी तासंता शीत बशून मी वीडियो बनाऊ तो आटे तुम्ही माज्या साथी युड़च काम करा की थोड़से शेयर करा मित्रां चांगलिया बाभी शेयर करच चला जनरली ठोट शेक उदारन सांग्तो. तो चीप तोटता नाल थे फोड़ आनी दित काल पेशेए ब्रौटल नाला थे फूर्थ लागुइस तो इ लोगेए। अब तरखाल बाजूला जे ती बॉटल लिक आपसमाला तोला विकाई चीत नाइ मंतुथू त्या वे साब एडर ने ने दिया मंतू पाया पुर्त त्या मंतू आनि ती बॉटल गयो ने यो न तो पीतू शुदू अंतो पंचांगले गोस्टि आपन घरवा जावर यह तासता तरी आपन तेना नावबो ठेवता था लक्षी अधिया मनुन चांगले गोस्टि मात्र लोकाना भूम्लून शांगा भलागता था और वाइड गोस्टि मात्र लोका शोधून काड़ा तुम्हाला तर विचार लोका नी एकादया वेक्ती महदा तुम्हाला तुम्हाला कुन् तो बंव बसंता सबसुन से बसंताइक बसंत सबसुन शिकता है तुकते लुप नातूर जिल्या तु लाथू पैट्रम तेने आम चाह परेंद पोचवथ हुझता है अमध्या सवर्म अर श्रुमम् कि आमचा साथी योड़ा वे देता तर आमी आंकिन पाच पन्नास लोकाना का जूड़ूने आसे कजी वाटते का तुमाला ना पर कही जना ना वाटत आनि काही जन का मरूदे काय करेचा आपले आपन कुरें ना ही मित्रानो जो परियंत तुम्ची सकारात्माग बुद्धी त जन्चा जन्चा सोबावाचा गुंधरम अस्तो आश्या लोकांची प्रगति होते जे दोका दुसरी आणा मदद करता तुम्ची मला मदद पाई जे माजी तुम्ची मला मदद पाई जे तर मला या आठ जिवसा मदे 15,000 सब्सक्राइब चाट टल सब्सक्राइबर चा टप तुम्चा मला मदद असन आवशक आहे सग्डेदान शेयर कराल का सग्डेना शेयर करून पाठवाल का सांगा मला सग्डेदान चो मला इतो कॉमेंट पाई जे सद्याला अथा 43 विद्ध्यार की पाहत आहे या आगोदर 300 मुलां पर्यांत आकडा गेलीला होता 333 काई तरी होता ओके 333 पर्यांत गेला होता आता सद्याला 43 44 मुला आहे या सरवान नी जर पाच-पाच मुला नाजरी विडियो दर शेयर केला कराल का शेयर सग्डे तला मला सरवांच इत पाहे जे सरवांच सर नीट जीचे पन्ना सब्सक्राइबर चाले आपर वर बायोलोजी चा एक दम टैलेंटेड परसन में तुम्चा साथी में उबा करतों ओके तर या वीडियो साथी आपड़ी थामब या मित्राणों चला धन्यवाद तुम्हें बहुत दिलात मला तुम्हारे लाबत आहे आज आपन आच् जाले लाए सतिल के ओके 45008 अटावी सब्सक्राइब जाले ले लाए और तुम्चा आच मुद्धी डे के वर तुम्चा अशिर्वादा ने तुम्हीं शेयर करता तुम्हीं स्तरवांग पाथ होता मनून हे मला शक्क्य होत आहे यह सर सगल्याना शेयर लिंक करतों टांग स सब्सक्राइब करें जिद्दी चाहे तिम्हें पन्च इथि याचा मला पूर्ण पूर्ण गुड़ने लास तो खुर्चिला तासन तास इत चुक्तन बसने लास तो रातरी नौ अजे पर एकाच ठीका निज फुर्चिवर बसने लास तो यह वड़े वीडियो चाहर करें ता उत्तर देने या सगला गुश्टी तुम चाह साथी करतो तर तुमची मला मदत हवीच आहे मित्राणों तुमची हवीच आहे तुमची मदत मला हवी आहे सर्व मित्राम परिणतियाला पोछवा और पंची 35 अधारा चा टपा या अठोड़ा मदे पार करने हासाथी मला मद करा त्या साथी धन्यवाद मित्रानों जय ही जय भारत बाई बाई